Poco X6 और Redmi Note 13 Pro 5G के लिए गाइस फाइनली रोल आउट कर दिया गया है उनका नया HyperOS का update. और आप सभी को पता है गाइस इसी मंथ स्टार्टिंग में आप सभी को पता है कि HyperOS का update रोल आउट किया गया था इनके लिए, HyperOS का 1.0.10.0 का update. और वहीं पे गाइस हमें देखने को मिलता है यहाँ पे HyperOS 1.0.11.0 का नया update देखने को मिल चुका है। बट ये गाइस अर्ली स्टेज में रोल आउट हुआ है और इसमें कुछ दिक्कतें हैं। वो दिक्कतें क्या है गाइस, मैं आपको क्लियर कर दूं कि इस अपडेट में आपको स्पेशली क्या देखने को मिला है। आपको देखने को मिला है अगस्त का सिक्योरिटी पैच, बट इसका जो साइज़ है गाइस वो 60 एमबी का है। जी हाँ, आप लोग अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि अगर साइज़ 60 एमबी का है तो इसमें कोई भी बग फिक्सेस या चेंजेस नहीं होंगे। बट फिर भी गाइस इसकी मैं इन डेप्थ टेस्टिंग करूंगा। क्यों करूंगा? क्योंकि लास्ट टाइम जो अपडेट आए थे उसमें गाइस सीपीयू थ्रोटलिंग में इश्यूज आ रहे थे, आप सभी को पता है, परफॉर्मेंस लो हुई थी। और हम लोग चेकआउट करेंगे कि क्या इस पर परफॉर्मेंस हाई हुई है कि नहीं। तो अभी एज सच वो मेन टेस्टिंग होनी बाकी है। अभी इसकी जो बेसिक टेस्टिंग है गाइस वो तो मैंने कंप्लीट कर ली है, जिसमें आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिल रहा है अगस्त का। उसके अलावा ऑप्टिमाइजेशन बेसिक्स ही देखने को मिली है। ये अपडेट अर्ली स्टेज में रोल आउट हुआ है और मुझे नहीं पता इन्होंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि बेसिक सिक्योरिटी पैच ही तो था, बट फिर भी इन्होंने सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे डिले किया और अभी ये कुछ लिमिटेड डिवाइसेस को ही देखने को मिला है। जैसे इसको पब्लिक रोल आउट कर दिया जाएगा, जो कि 2-3 दिन में हो ही जाएगा, और उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे। वैसे इसके जो पायलट टेस्टर्स वाले लिंक है वो भी अवेलेबल हो चुके हैं, जो कि आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे ही, जो कि आप लोग सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। जब ओटी अपडेट्स आएंगे ना तो उसके ओटी लिंक्स भी आपको वहीं पे देखने को मिल जाएंगे, जिसके लिए आप लोग सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। बाकी गाइज अपडेट सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये आपको अभी देखने को मिल रहा है तो आप लोग सिंपली इसे अभी अपडेट कर सकते हो। ये update Poco X6 5G और Redmi Note 13 Pro 5G के लिए डिट्टो सेम है, कोई भी इसमें आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगी। हाँ, परफॉर्मेंस वाइज Poco X6 में यहाँ पे सीपीयू थ्रोटल में कोई इश्यूज नहीं आ रहे थे, तो कंपैरेटिवली बात करें तो Redmi Note 13 Pro 5G में थोड़ी बहुत दिक्कतें थी और मुझे लगता है कि अब वो फिक्स हो चुकी है, जो कि काफी पॉजिटिव चीज है। और ये अगस्त के सिक्योरिटी पैच के साथ आया है, बट ये जो अपडेट आया है वो सितंबर में आया है, जो कि एक दिक्कत वाली बात है, क्योंकि आप सभी को पता है गाइस कि अगस्त में ही इनको जुलाई का अपडेट देखने को मिला था। इसी वजह से गाइस ये कुछ टाइम पीछे चल रहे हैं, जबकि कंपेरेटिवली बाकी फोन्स में अब सितंबर के सिक्योरिटी पैच के अपडेट्स भी देखने को मिल रहे हैं। बट रिसेंट टाइम में आपको पता है कि Redmi Note 13 Pro Plus के लिए भी अगस्त का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला था, बट उसमें फीचर्स बहुत सारे थे, उसमें डिटेल्स बहुत सारी थी। ऐसी कोई भी डिटेल या प्रेफरेंस यहाँ पे Redmi Note 13 Pro 5G को नहीं दी गई है, जो कि एक चिंता वाली बात है। बाकी ओवरऑल आपका इसके ऊपर क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और इसकी इन डेप्थ टेस्टिंग के लिए गाइस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।